हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल ज्ञान प्लस पर। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग विज्ञापन परीक्षा तीन दो हज़ार चौबीस, विज्ञापन के प्रकाशन की तिथि तीन दो चौबीस, यानी कि आज आपका जो है विज्ञापन जारी हुआ है, वो भी सहायक लेखाकार व लेखा परीक्षक का। जी हाँ, कई वर्षों से अभ्यर्थी इंतजार कर रहे थे सहायक लेखाकार के लिए। बहुत लोगों ने स्पेशली ओ लेवल किया है, जिन्होंने बीकॉम किया है वो समझ सकते हैं। तो इसकी आखिरकार विज्ञापन जारी हो गया है। 20 तारीख से आप ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे और 11 मार्च तक आप ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। ठीक है, 18 तारीख तक आप <clears throat> आवेदन में संशोधन कर पाएंगे। तो मुख्य खबर ये है आपके लिए कि सहायक लेखाकार का आखिरकार विज्ञापन जारी हो गया है। उत्तर प्रदेश विशेष चयन में विज्ञापन संख्या तीन दो हज़ार चौबीस सहायक लेखाकार व लेखा परीक्षक के मुख्य परीक्षा प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2023 तीन के अंतर्गत आंतरिक लेखा एवं लेखा परीक्षक निदेशालय उत्तर प्रदेश के नियंत्रणाधीन सहायक लेखाकार के छः सौ अड़सठ पद सामान्य चयन व लेखाकार के 950 पद विशेष चयन। इसका मतलब विशेष चयन का मतलब यह है बैकलॉग में है। बैकलॉग में जो पिछली बार भर्ती आई थी उसमें रिजर्व कैटेगरी की सीट नहीं भरी जाती है, तो वो विशेष चयन कहलाते हैं। इसमें साधारणतः सामान्य <clears throat> अभ्यर्थियों के लिए सीट नहीं होती। लेखा परीक्षा के 200 पद सामान्य चयन, इसमें सभी लोग आवेदन कर पाएंगे। और इसमें सहायक लेखाकार के एक पद, कुल मिलाकर 1828 पदों के लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। <clears throat> तो ये है, देखिए यहाँ पे ये प्रारंभिक अर्हता में वास्तविक स्कोर अथवा नॉर्मलाइज स्कोर में शून्य या उससे कम नकारात्मक अंक प्राप्त करने वाले मुख्य परीक्षा है शॉर्ट लिस्ट नहीं किया जाए, यानी कि एक अंक भी है तो आप इसमें जो है आवेदन कर पाएंगे। ठीक है, तो और जबकि जितने लोग आवेदन करेंगे सभी लोग मुख्य परीक्षा में बैठेंगे, ऐसी <clears throat> जानकारी है। तो यहाँ पे देख लीजिए आगे, अभ्यर्थियों से अपेक्षा की जाती है कि विज्ञापन को सावधानी पूर्वक पढ़ें, यही सारी चीज़ें हैं। तो बाकी हम बात करते हैं इस पे आपसे। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको पच्चीस रुपये का शुल्क देना पड़ेगा। और इसके अलावा आगे हम बात करें तो मुख्य परीक्षा में जब जो लोग शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे उनको अलग से जो है प्रवेश पत्र डाउनलोड करने के पहले कुछ पैसा देना पड़ेगा, यानी कि ये मुख्य परीक्षा के लिए देना पड़ेगा। आवेदन पत्र में संशोधन करना कर पाएंगे आप 28 तारीख तक। और इसमें देखिए कुल मिला के अलग-अलग कहानी है। तो किस देखिए यहाँ पे देखिए, आवेदन पत्र में निम्नलिखित विवरणों को ही संशोधित किया जाएगा। नाम में कुछ गलती हो गई, पिता के नाम में, पत्र पता, ईडब्ल्यूएस आरक्षण <clears throat> आदि, और जाति श्रेणी में, लिंग, जेंडर आदि में, इन्हीं में केवल आप संशोधन कर पाएंगे। ठीक है, तो <clears throat> यहाँ पे देखिए अपडेट किया जाना अनिवार्य। देखिए यहाँ पे एक महत्वपूर्ण चीज़ है, विशेष नोट आपको पढ़ना चाहिए। उत्तर प्रदेश शासन के दिव्यांगजन सशक्तिकरण के अनुभाग तीन के शासनादेश संख्या तीन दो हज़ार इक्कीस एवं शासनादेश इतना इतना में लोक सेवाओं में दिव्यांगजन को समूह का, खा, गा एवं घा में चार प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण सुनिश्चित करने हेतु पदों को पुनर्चिन्हांकित किया गया है। उक्त के क्रम में दिव्यांग अभ्यर्थियों को अपनी दिव्यांगता की श्रेणी में आवेदन पत्र की श्रेणी में उप श्रेणी को चिन्हांकित करते हुए अपडेट किया जाना अनिवार्य है। ठीक है, तो इन चीज़ों को ध्यान देना है आपको। बाकी आपको देखिए पदों का विवरण यहाँ पे देख लेते हैं सबसे पहले। तो यहाँ पे देखिए <clears throat> आंतरिक लेखा एवं लेखा परीक्षक सहायक लेखाकार के सामान्य चयन पे लेवल पाँच की जो है नौकरी है आपकी। तीन सौ सत्तासी पद अनारक्षित के लिए, अनुसूचित जाति के लिए अट्ठासी पद, जनजाति के लिए दस पद, ओबीसी के लिए एक सौ सत्रह पद, ईडब्ल्यूएस के लिए छाछठ पद और कुल पद छः सौ अड़सठ है। सभी पदों की प्रकृति स्थायी है। आंतरिक लेखा एवं लेखा परीक्षक निदेशालय लेखा परीक्षक के सेम ग्रेड पे है, निन्यानवे पद हैं जो यहाँ पे देखिए अनरिजर्व के लिए अट्ठाईस पद जो हैं एससी के लिए चार पद, एसटी के लिए, ओबीसी के लिए यहाँ पे टोटल आप देख सकते हैं अट्ठावन पद और ईडब्ल्यूएस के बीस पद और टोटल दो सौ नौ पद हैं यहाँ पे। इसके बाद उत्तर प्रदेश राज्य विधिक सेवा के लिए सहायक लेखाकार के एक ही पद है यहाँ पे कुल मिला के, वो भी अनरिजर्व कैटेगरी के लिए। वही आंतरिक लेखा परीक्षा के लिए अनरिजर्व के कोई पद नहीं है, क्योंकि ये जो है विशेष चयन यानी कि बैकलॉग है। ये भर्ती पिछली बार निकली थी पी दो हज़ार सोलह में, तब इसके पद खाली रह गए थे, इसलिए ये भर्ती को दोबारा निकाला गया है क्योंकि योग्य अभ्यर्थी नहीं मिले। तीन सौ निन्यानवे पद यहाँ पे देखिए एससी के हैं, अड़तीस पद एसटी के, पाँच सौ तेरह पद ओबीसी के, कुल मिला के नौ सौ पचास पद हैं। इस इस प्रकार कुल मिला के अठारह सौ अट्ठाईस पद हैं, जिसमें ओबीसी के लिए छः सौ अट्ठासी पद, अनरिजर्व के लिए छः सौ सत्तासी पद, एससी के लिए पाँच सौ पंद्रह पद और एसटी के लिए बावन पद और ईडब्ल्यूएस के लिए छियासी पद। क्षैतिज आरक्षण की बात करें तो कुल मिला के यहाँ पे देख लीजिए अलग अलग में तीन सौ चौंसठ पद जो है महिलाओं के लिए आरक्षित किए गए हैं। हाँ, यहाँ पे उत्कृष्ट खिलाड़ियों हेतु भी यहाँ पे देखिए छत्तीस पद और कुल मिला के भूतपूर्व सैनिकों के लिए नब्बे पद आरक्षित किए गए हैं। स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के लिए यहाँ पे देखिए किया गया छत्तीस पद और पीएच में केवल जो है आठ पद ही हैं, वो भी लो लो विजन के, बाकी और कोई भी पद नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना होगा। इस प्रकार से आप इन पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन पच्चीस रुपये देकर कर सकते हैं। बाकी आप लोग तैयारी शुरू कर दीजिए, इसके डिटेल्स जानकारी हम आपको समय समय पर देते रहेंगे। तो जो लोग, जिन लोगों ने B com plus O level किया है वो इसमें आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पे देखिए पाठ्यक्रम का अनुमोदन से संबंधित यहाँ पे दिया है। ये देखिए यहाँ पे पाठ्यक्रम भी दिया है, तो आपको तैयारी के लिए समय नहीं। यहाँ पे देखिए ये क्या क्या आएगा इसमें आपको। तो सौ पद हैं इसमें, कुल मिला के कॉमर्स के करीब आपको रहेंगे पैंसठ नंबर के क्वेश्चन, पैंसठ नंबर के, कंप्यूटर के पंद्रह क्वेश्चन पंद्रह नंबर के और यूपी से बीस पद बीस प्रश्न के। तो ये डिटेल्स में सिलेबस आदि दिया है, इसकी हम चर्चा आपके लिए अलग से कर देंगे। तो इसकी योग्यता इस बार भी B com plus O level ही रखी गई है। इसके अलावा अन्य जो अभ्यर्थी हैं इसमें आवेदन नहीं कर पाएंगे। ये देखिए अर्हता की जहाँ बात कर रहे थे हम लोग, तो अनिवार्य अर्हता में क्या है, एक वर्ष में भारतवर्ष में विधि द्वारा स्थापित किसी भी विश्वविद्यालय से कॉमर्स में स्नातक यानी कि ग्रेजुएट होना चाहिए आपको, और सरकार द्वारा किसी भी मान्यता प्राप्त से कंप्यूटर संचालन में ओ लेवल डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास। तो केवल ओ लेवल ही लिया जाएगा, बाकी और कुछ नहीं लिया जाएगा। तो इस प्रकार से ये रही आपके लिए अपडेट। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।